Hello friends, welcome all of you on quality and facts. दोस्तों, आज अपनी लेक्चर सीरीज़ का नाइन्थ लेक्चर लेके आया हूं, लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूँगा कि आपका हर सैटरडे को एक टेस्ट रहेगा, आपका एक मॉक टेस्ट रहेगा, जिसको कि मैं बारह बजे तक अपलोड कर दूंगा कल। तो आप उसको कभी भी दे सकते हो, उसका कोई टाइम फिक्स नहीं है कि आपको वो बारह बजे ही देना है। आपको एक बजे टाइम लगे, दो बजे, आप इवनिंग में देना चाहे, आप जब मर्जी उस टेस्ट को दे सकते हैं। उस टेस्ट को आपने कैसे देना है उसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो पिछले कल हमने बर्नी को शुरू कर दिया था, तो बर्नी को पढ़ते हैं आज। बर्नी के लेख दिल्ली सल्तनत के पिछले सौ सालों का इतिहास प्राप्त करने का एक अमूल्य स्रोत है। बर्नी की जो रचनाएं हैं अक्सर वो एग्जाम्स में पूछी जाती है। तो बर्नी की जो बुक्स है वो इस प्रकार है। आ, पहले आप देखिए, इन्होंने जितनी भी रचनाएं लिखी है सारी की सारी फारसी भाषा में लिखी है। इनकी रचनाएं सना ए मोहम्मदी, सलात ए कबीर, मआसिर ए सदात। अब यहाँ पे क्या है, आपसे क्रम में लगाने के लिए बुक्स नहीं पूछी जाएगी। अगर आप हिस्ट्री के स्टूडेंट होते तो मैं भी आपसे पूछा जाता कि कौन सी बुक बर्नी ने पहले लिखी, लेकिन जितना मुझे लगता है आपसे यहाँ पे क्रम में लगाने के लिए नहीं पूछी जाएगी, क्योंकि एग्जैक्ट डेट अभी तक आ, इनकी बुक्स की पता नहीं है। हिस्टोरियन में भी इसके बीच विवाद है, ठीक है। इनायतनामा ए इलाही, ये भी बर्नी की किताब है। उसके बाद आप देखते हो हसरतनामा, तारीख ए फिरोज शाही, जो कि इनकी मोस्ट फेमस और मोस्ट वैल्यूएबल बुक है Political Science से आ, के सिद्धांतों से रिलेटेड। और दूसरी है फतवा ए जहांदरी। तारीख ए फिरोज शाही के अंदर इन्होंने जो फिरोज शाह तुगलक थे उनके शासन के बारे में इसमें लिखा है। और फतवा जहांदरी एक ऐसी किताब है जिसमें फतवा जारी किया है, या आप कह सकते हैं राजा को राजकाज से रिलेटेड सलाहें इसमें दी है। सलाहें, सजेशंस बर्नी ने इस बुक्स के इस बुक के अंदर दी है। तो ये दोनों बुक्स Political Science के पर्पज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बर्नी ने अपनी पुस्तक आ, बर्नी ने अपनी पुस्तकों में सुल्तान और कुलीन व्यक्तियों को 24 नसीहतें दी है, 24 सजेशन दी है। तो क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है कितनी नसीहतें इन्होंने दी है। बर्नी ने बादशाहत, बादशाहत यानी राजशाही को इस्लाम के विरोधी बताया है, क्योंकि बादशाहत हमेशा हमेशा क्रूरता पर चलती है, इसलिए ये क्या है, इस्लाम के विरोधी है।
फतवा ए जहांदरी या जहांदारी में बर्नी ने बादशाहत के आधार के बारे में लिखा है। उनके अनुसार सुल्तान ईश्वर का उपाध्यक्ष या रिप्रेजेंटेटिव है और वो ईश्वर की छाया है। तो बिल्कुल हीगल की तरह इन्होंने सुल्तान को पृथ्वी पर ईश्वर का अवतार माना है। बर्नी ने कहा कि प्रभुसत्ता ईश्वर का आदेश नहीं बल्कि इसे ताकत के बल पर स्थापित करना पड़ता है। अब यहाँ पे देखोगे ऊपर तो यहाँ पे इन्होंने बात की कि जो एक राजा है, एक सुल्तान है, वो ईश्वर का प्रतिनिधि है, लेकिन साथ ही बोल रहे हैं कि प्रभुसत्ता ईश्वर का आदेश नहीं होती है, कि प्रभुसत्ता जो है भले ही एक सुल्तान ईश्वर का रिप्रेजेंटेटिव है, लेकिन प्रभुसत्ता ईश्वर द्वारा प्रदान नहीं होती है। प्रभुसत्ता को आप फोर्स, पावर, सेना के बल पर स्थापित करते हो। बर्नी राजा के वंशानुगत सिद्धांत का समर्थन करता है, यानी सुल्तान में खानदानी खून होना चाहिए। यानी अगर पहले आपका एक राजा है, राजा का पुत्र ही आगे राजा बनेगा और राजा के पुत्र का पुत्र ही आगे राजा बनेगा, यानी इसमें क्या चलेगा, हेरिडिटरी प्रिंसिपल चलेगा। बर्नी का कहना है कि ना तो सुल्तान शक्कर की तरह होना चाहिए कि लोग उसे चाट कर ख़त्म कर दे, और ना ही जहर की तरह होना चाहिए कि जो भी उसे खाए ख़त्म हो जाए, यानी उसको संगत व्यवहार करना चाहिए। ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल वैसा ही है जैसा आधुनिक काल में मैकियावेली ने दिया था कि राजा को शेर और लोमड़ी की तरह होना चाहिए। ठीक है, शेर की तरह किसके लिए? शेर की तरह जो व्यक्ति उसका नुकसान करना चाहे उसके ऊपर वो शेर की तरह झपटे और लोमड़ी की तरह व्यवहार करे, मतलब ज़्यादा क्रूर भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा शांत स्वभाव का भी नहीं होना चाहिए। बर्नी सुल्तान से अपनी जनता को शरीयत पालन करने की आशा तो करता है, लेकिन उसके हिसाब से ये ज़रूरी नहीं है कि सुल्तान शरीयत का पालन करता है या नहीं करता है। यहाँ पे बिल्कुल मैकियावेली की तरह आप इसको देखते हो, बर्नी ने शरीयत का जो सिद्धांत दिया है मैकियावेली के नैतिकता के द्वैत सिद्धांत की तरह है ये, जो प्रजा पर तो लागू होता है लेकिन राजा पर नहीं। प्रजा पर ये इसलिए लागू करने की बात करते हैं कि अगर लोग धर्म का पालन करेंगे, धर्म का पालन करेंगे तो उनमें खुदा का खौफ रहेगा, ईश्वर का उनके अंदर खौफ रहेगा और वो कभी भी गलत काम नहीं करेंगे और स्थिरता बनी रहेगी शासन में।
बर्नी के अनुसार शासक के दो प्रमुख उद्देश्य होने चाहिए। पहला होना चाहिए स्थिर शासन और दूसरा होना चाहिए जनता का कल्याण। स्थिर शासन का मतलब है कि बाहरी आक्रमण के द्वारा राज्य खत्म नहीं होना चाहिए और दूसरा है जनता का कल्याण, और जनता का कल्याण तभी होगा जब स्थिर शासन होगा। तो मेनली ये दो कार्य रहेंगे राजा के। स्थिर शासन और जनता की सेवा के लिए राजा को जुबावियत, जुबावियत का मतलब होता है राज्य के कानून। स्थिर शासन कैसे स्थापित होगा? स्थिर शासन स्थापित होगा राज्य के कानूनों के द्वारा, जिसे इन्होंने जुबावियत कहा था। बर्नी के अनुसार राज्य के कानून ऐसे होने चाहिए जो ना तो शरीयत के निर्देशों का, जो शरीयत यानी धर्म, जो धर्म के कानूनों को ना तो झुटलाए, ना धर्म के आदेशों के आदेशों में दखल दे और ना ही धार्मिक मामलों को कलंकित करे। तो बेसिकली जो बर्नी का कॉन्सेप्ट वो इस्लाम धर्म को सामने रखकर इन्होंने अपने सारे सिद्धांत दिए हैं और इसमें इन्होंने कहा है कि राजा के जितने भी कानून होने चाहिए वो धर्मानुकूल होने चाहिए, धर्म के अनुसार होने चाहिए। लेकिन कुछ अगर विपरीत परिस्थितियां हो, लेकिन अगर स्थिति की मांग हो तो वो धार्मिक नियमों को भंग कर सकते हैं। सुल्तान क्या है, धार्मिक नियमों को भी भंग कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई विपरीत स्थिति हो, कोई विपरीत स्थिति हो जिसमें धार्मिक नियमों को भंग करना पड़े, तो जिन लोगों को उन धार्मिक नियमों को भंग करने की वजह से नुकसान हुआ हो, जैसे मौलाना है, आपका मॉस्क से रिलेटेड जितने भी अधिकारी हैं, अगर उन लोगों को लाभ हुआ है तो उन लोगों को राजा को क्या करना पड़ेगा, क्षतिपूर्ति के तौर पर या तो उनको प्रॉपर्टी दे या धन देकर उस क्षतिपूर्ति को वो करेंगे। सुल्तान की अपनी कोई सोच नहीं होनी चाहिए, उसे अपने सलाहकारों की राय लेनी चाहिए। तो सुल्तान को इन्होंने पहले ही आगाह कर दिया था कि सुल्तान कभी भी अपनी सोच को जाहिर नहीं करे, यानी अपनी मनमानी वो नहीं करेगा। उसे क्या है, एक सलाहकार समिति अपने पास रखनी पड़ेगी, एक काउंसिल अपने पास रखनी पड़ेगी और काउंसिल के निर्णयों को ही उसे लागू करना पड़ेगा। सुल्तान के पास शाही सलाहकार समिति होनी चाहिए जिसमें एक वजीर और वजीर के अलावा काफ़ी परामर्शदाता होंगे जो बर्नी की सलाह करेंगे राजकाज के निर्णयों को लेने में।
एक बुद्धिमान वजीर के बिना बिना बादशाहत व्यर्थ है। एक सुल्तान अक्लमंद वजीर के बिना वैसा ही है जैसे महल नींव के बिना और रोटी नमक के बिना होती है। तो वजीर ने, जो वजीर होता है, वजीर आप प्रधानमंत्री कह सकते हैं, एक जो प्रधानमंत्री राजा का होता है उसके बिना बादशाह जो होती है, जो सुल्तान होता है वो व्यर्थ है। और सुल्तान अक्लमंद वजीर के बिना वैसा ही है जैसे नींव के बिना एक महल होता है और नमक के बिना एक रोटी होती है। बर्नी का दृष्टिकोण था बादशाहत सेना है और सेना ही बादशाहत है। ये आप देख सकते हैं कि बर्नी पावर यानी शक्ति के कितने बड़े पुजारी थे। इन्होंने कहा कि अगर बादशाहत को बचाए रखना है, राजा के शासन को बचाए रखना है, राज्य को सिक्योर रखना है, तो उसे क्या है, सेना को बढ़ाना पड़ेगा। ठीक है, सेना को शक्तिशाली बनाना पड़ेगा, क्योंकि सेना के दम पर ही बादशाहत को बचाया जा सकता है। और बादशाह है तो सेना है, सेना है तो बादशाह है, बादशाह है तो सेना है, क्योंकि एक शक्तिशाली बादशाह के बिना भी सेना अच्छे से नहीं काम कर सकती है। बर्नी का यह मानना था कि राजशाही के दो प्रमुख स्तंभ होते हैं, पहला स्वशासन और दूसरा विजय। तो आप देखते हैं जो मध्यकाल हमारा रहा है उसके अंदर क्या है, उसके अंदर युद्धों के द्वारा साम्राज्य को बढ़ाने की बात की गई थी। और पहला तो स्वशासन यानी स्थिर शासन होना चाहिए, और दूसरा क्या है, विजय, यानी पड़ोसी जो राज्य है उनके ऊपर विजय प्राप्त करके अपने साम्राज्य को बढ़ाना, ये राजा का लक्ष्य होना चाहिए अकॉर्डिंग टू बर्नी। बर्नी के अनुसार न्याय सामाजिक संगठन का आधार है, इसे मजबूत शासक को सुचार ही सुचारू रूप से चलाना चाहिए। तो न्याय को इन्होंने मोस्ट इंपॉर्टेंट माना है किसी भी स्टेट में, क्योंकि न्याय क्या है, सामाजिक संगठन का आधार है। आगे ये कहते हैं न्याय वह तराजू है जिसमें लोगों के अच्छे बुरे कर्मों को तोला जाता है, सही और गलत दावों में भेद न्याय ही स्पष्ट करता है। तो न्याय को इन्होंने दो प्रकार का माना है। पहला क्या है, पहला है इंटरनल जस्टिस, या जो स्टेट के अंदर जस्टिस प्रदान किया जाता है, जिसमें लोग अच्छे काम या बुरे काम जो करते हैं, जैसे चोरी, डकैती और हत्या, इस तरीके के जो बुरे या बुरे काम जो लोग करते हैं, उन कामों के लिए सुल्तान क्या है, लोगों को सजा देता है और जो अच्छे काम करता है अच्छे काम के बदले उन्हें उपहार देता है। तो ये है इंटरनल न्याय, ठीक है। और साथ में सही और गलत दावों में जो भेद स्पष्ट करता है उसे भी इन्होंने कहा न्याय। यानी जो दावे करता है, लाइक प्रॉपर्टी के ऊपर उनके दावे हो सकते हैं, प्रॉपर्टी से रिलेटेड जितने भी डिस्प्यूट होते हैं उन दावों को और सही और गलत दावों को, लाइक जबरन किसी ने प्रॉपर्टी छीन ली है उसको भी वो इंटरनल न्याय के तौर पे देखता है। एक्सटर्नल न्याय से इनका मतलब है कि बाहरी राज्यों के साथ संगत व्यवहार करना। अगर बाहरी राज्य के ऊपर इन्होंने विजय प्राप्त कर ली है तो जो राजा है अगर वो आपके सामने आत्मसमर्पण कर रहा है तो उसके साथ भी न्याय होना चाहिए, उसके साथ दुर्व्यवहार नहीं होना चाहिए। भले ही उसको पराजित किया गया है लेकिन उसके साथ अच्छा व्यवहार ही न्याय है। ये है एक्सटर्नल न्याय। बर्नी का दृष्टिकोण हिंदू धर्म के प्रति कट्टर था। वह उसने हिंदू धर्म को एक झूठा पंथ कहा और उसके खिलाफ जूझने को कहा। उसने राजा को सख्त कानून बनाकर हिंदुओं पर कर लगाने की बात की है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस प्रकार से इन्होंने हिंदू धर्म को एक झूठा पंथ कहा और हिंदू धर्म के ये कितने खिलाफ थे। हिंदू धर्म पर इन्होंने कर लगाने को कहा क्योंकि हिंदू जो राजा थे उस टाइम के वो भी मुसलमानों के ऊपर टैक्स लगाते थे, पोल टैक्स, जजिया कर वो लगाते थे मुसलमानों के ऊपर। मुस्लिम राजाओं को हिंदुओं को जो जो मुस्लिम राजा है, मुस्लिम राजाओं को हिंदुओं को बचाना नहीं चाहिए बल्कि उन्हें सजा देनी चाहिए। अगर वह इस कार्य में सफल हो गया, अगर एक मुस्लिम शासक इस कार्य में सफल हो गया तो कयामत के दिन और अगली दुनिया में उसे पैगंबर का दर्जा मिलेगा और वह आशीर्वाद भी मिलेगा जिसके बारे में ना तो कभी कानों से सुना था और ना ही कभी आंखों से देखा था, जिसे हुर्रियत I think जन्नत कहा जाता है इस्लाम धर्म के अंदर, जिसकी बात अभी भी मौलाना करते हैं। इस्लाम धर्म के जो आ, आ, आप कह सकते हैं इस्लाम धर्म के मौलाना इस बात को कहते हैं। द प्रॉब्लम ऑफ फ्रीडम 1945 के अंदर एम एन रॉय ने ये बुक लिखी है और एम एन रॉय ने लिबर्टी और इंडिपेंडेंस में अंतर किया है। स्वतंत्रता आप इसे कह सकते हैं, स्वतंत्रता को इन्होंने दो भागों में बांटा है। लिबर्टी जो होता है, लिबर्टी सॉरी ये लिबर्टी और फ्रीडम है, लिबर्टी और फ्रीडम। लिबर्टी और फ्रीडम में इस बुक में एम एन रॉय ने अंतर स्पष्ट किया है। लिबर्टी का मतलब होता है सीधा सा इंडिपेंडेंस, जो कि लड़ाई उस टाइम स्वतंत्रता के संघर्ष की चल रही थी, बाहरी मुल्कों से या बाहरी कॉलोनियल रूल से इंडिया को आज़ाद करना इन्होंने लिबर्टी कहा, ठीक है। और एक्सटर्नल जितने भी आपके इश्यूज होते हैं, लाइक कार्य करने की स्वतंत्रता, आपकी विचार अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता, धार्मिक स्वतंत्रता, इन सभी को इन्होंने डिवाइड किया है लिबर्टी में। इसके विपरीत फ्रीडम को इन्होंने माना है इंटरनल। फ्रीडम को इन्होंने माना, माना है इंटरनल, यानी अपने व्यवहार के अनुरूप कार्य करने की स्वतंत्रता है फ्रीडम। अपने मन के अनुसार कार्य करने की, अपने आत्मा की आवाज़ सुनने को इन्होंने कहा है फ्रीडम। तो लिबर्टी और फ्रीडम ये इन्होंने डिफाइन किया है 1945 में। The future of Indian politics 1920 में इन्होंने लिखी है। आपको पता है एम एन रॉय भारत में साम्यवादी जो आंदोलन हुआ था उसके अग्रदूत माने जाते हैं और इससे पहले मैक्सिको में इन्होंने साम्यवादी दल की स्थापना की थी। तो फ्यूचर ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स में रॉय ने सर्वहारा किसानों की मदद से क्रांति की बात की थी कि अगर इंडिया में इंडिपेंडेंस लानी है या इंडिया में शोषण को ख़त्म करना है, जो सर्वहारा किसान है उनकी मदद से ही ये संभव हो पाएगा। और यहाँ पे ये लेनिन के मत के बिल्कुल विपरीत थे। लेनिन का मानना था कि आपको कांग्रेस के साथ मिलना पड़ेगा और कांग्रेस के साथ मिलकर आपको क्या है, इंडिया के अंदर कॉलोनियल रूल को ख़त्म करना पड़ेगा। लेकिन रॉय का यहाँ पे बिल्कुल डिफरेंट मत था। रॉय कांग्रेस को एक बुर्जुआ संगठन मानता था और उसका मानना था कि कांग्रेस कभी भी मजदूरों के हित में काम नहीं कर सकती है। हालांकि बाद में इनके ये विचार थोड़े बहुत परिवर्तन हुए, जिसको आगे हम देखेंगे, क्योंकि आ, कम्युनिस्ट विचारधारा को 1928 के बाद इन्होंने छोड़ दिया था। इंडिया इन ट्रांजिशन 1922 में रॉय ने भारतीय समाज के वर्गीय इतिहास पर प्रकाश डाला। अब देखिए, अब ये क्या है, कम्युनिस्ट चिंतक है उन्नीस सौ उन्नीस सौ अट्ठाईस तक। तो 1922 में इन्होंने क्या है, वर्गीय इतिहास पर प्रकाश डाला कि किस प्रकार से इंडिया में वर्गीय जो इतिहास है वो पनपा है। वर्गीय इतिहास के ऊपर इससे पहले कार्ल मार्क्स ने काम किया था, तो बिल्कुल कार्ल मार्क्स की मेथोडोलॉजी को यहाँ पे यूज किया था एम एन रॉय ने।
पार्टीलेस डेमोक्रेसी की वकालत की थी एम एन रॉय और जे पी नारायण दोनों ने। तो एम एन रॉय भी पार्टीलेस डेमोक्रेसी की बात करते हैं और जे पी नारायण भी पार्टीलेस डेमोक्रेसी की बात करते हैं, यानी राजनीतिक दल नहीं होने चाहिए। जहाँ पे राजनीतिक दल होते हैं वहाँ पे भ्रष्टाचार होता है, वहाँ पे ना चाहते हुए भी कंपटीशन होता है और विचारधाराओं के आधार पर लोग कट्टरता की ओर आगे बढ़ते हैं। एम एन रॉय ने नव मानवतावाद के 22 सिद्धांत बताए हैं, 22 प्रिंसिपल इन्होंने बताए हैं। एम एन रॉय के अनुसार सच्ची स्वतंत्रता उपनिवेशवाद से छुटकारे से नहीं बल्कि रूढ़िवादी सोच के खात्मे से प्राप्त हो सकती है, जिसे उन्होंने कल्चरल रिवॉल्यूशन के रूप में परिभाषित किया। मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, इन्होंने लिबर्टी और फ्रीडम में अंतर किया। तो इन्होंने कहा जो, अ, रियल फ्रीडम है, जो रियल फ्रीडम है, रियल फ्रीडम कॉलोनियल रूल से छुटकारे से नहीं हो सकती है, रियल फ्रीडम हो सकती है रूढ़िवादी सोच के से छुटकारे, अ, पाने से। तो कल्चरल रेवोल्यूशन का इन्होंने उसे नाम दिया है। सत्य शोधक समाज के निर्माता है महात्मा ज्योतिबा फूले, और महात्मा ज्योतिबा फूले इतिहास में ऐसे चिंतक हुए हैं जिन्होंने अंबेडकर के बाद दलितों के उत्थान के लिए बहुत ज़्यादा काम किया है। तो अंबेडकर के बाद ये दूसरे नंबर पर माने जाते हैं जिन्होंने, अ, बहुत ज़्यादा सुधार किया और दलितों का उद्धार करने के लिए कार्य किया। Nation is living soul, one is in the past, one in the present. ये कोटेशन दी है एर्नेस्ट रेनन ने। तो ये कोटेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार ये एग्जाम्स में पूछी गई है। Memorandum to Southborough commission 1919, 1919 में साउथ बोरो कमीशन को एक, अ, मेमोरेंडम दिया था, अ, डॉक्टर अंबेडकर ने, और पहली बार इस मेमोरेंडम के अंदर दलितों के लिए अलग अलग प्रतिनिधित्व की बात की थी बी आर अंबेडकर ने। महाड़ सत्याग्रह, इसके बारे में आप सभी लोगों ने सुना होगा। महाड़ सत्याग्रह का जो अन्य नाम है इसे चवदार तालाब सत्याग्रह या महाड़ का मुक्ति संग्राम भी इसे कहा जाता है। भीमराव अंबेडकर की अगुवाई में 20 मार्च 1927, तो ये डेट आपको डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि महाड़ सत्याग्रह कब हुआ, तो 20 मार्च 1927 को महाराष्ट्र राज्य के रायगढ़ जिले के महाड़ स्थान पर दलितों को सार्वजनिक चवदार तालाब से पानी पीने और इस्तेमाल करने का अधिकार दिलाने के लिए ये सत्याग्रह लाया गया था और ये एक प्रभावी सत्याग्रह था। हल मतलब इस सत्याग्रह की जीत हुई थी और दलितों को उस तालाब से पानी पीने का अधिकार दिया गया। Depressed class education society B R Ambedkar ने 1928 में स्थापित की। मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि इन्होंने जितने भी मूवमेंट चलाए हैं उसको क्रम में लगाने के लिए पूछे जा सकते हैं, सीक्वेंस में लगाने के लिए ये पूछे जा सकते हैं, इसलिए सीक्वेंस में इनको आपने अपने नोट्स में अरेंज करना है और इनको याद करना है। पीपल एजुकेशन सोसाइटी ये 8 जुलाई 1945 को डॉक्टर अंबेडकर ने शुरू की थी। इसके साथ एक कॉलेज भी बी आर अंबेडकर ने बनाया था, Siddharth college of arts and science, जो कि 1946 में स्थापित किया गया था बी आर अंबेडकर द्वारा। उसके बाद दूसरा जो सत्याग्रह है अंबेडकर के द्वारा चलाया गया वो है कालाराम मंदिर सत्याग्रह, जो कि 2 मार्च 1930 को अंबेडकर द्वारा अछूतों के मंदिर प्रवेश के लिए चलाया गया था। इस सत्याग्रह में करीब 15,000 दलित लोग शामिल हुए, जिनमें ज़्यादातर महार समुदाय के थे तथा महिलाओं की इसमें भारी संख्या थी। पाँच से ग्यारह, सॉरी, पाँच वर्ष ग्यारह महीने और सात दिन ये सत्याग्रह चला था। मूक नायक अखबार ये शुरू किया था 31 जनवरी उन्नीस बीस, उन्नीस सौ बीस को बी आर अंबेडकर ने। और उसके बाद इन्होंने एक पाक्षिक पत्रिका शुरू की थी जो है तीन अप्रैल 1927 को इन्होंने मराठी नामक पाक्षिक, मराठी बहि, मराठी नामक नहीं है, मराठी लैंग्वेज में लिखी गई बहिष्कृत भारत का प्र, प्रकाशन शुरू किया, जिसके जरिए इन्होंने ब्राह्मणवाद और मनुवाद को निर्णायक चुनौती दी। तो ये बहिष्कृत भारत जो पत्रिका थी ये मराठी में शुरू की गई थी और 3 अप्रैल 1927 को पहली बार इसका प्रकाशन शुरू हुआ था। नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस, सॉरी, नवंबर में लंदन से लौटने के बाद दिसंबर 1930, दिसंबर 1930 में सर्वश्री देवराज नाइक और बी आर कादरेकर की सहायता से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जनता नामक साप्ताहिक, आ, पत्रिका का शुभारंभ किया? तो जनता जो पत्रिका है, जनता एक साप्ताहिक पत्रिका है और इसके जो को फाउंडर है, इसके फाउंडर है वो है बी आर अंबेडकर, को फाउंडर है देवराज नाइक और बी आर कादरेकर। तो ये भी पूछा जा सकता है कि जनता पत्रिका के साथ कौन-कौन एसोसिएटेड थे। डॉक्टर अंबेडकर के अंतिम अखबार प्रबुद्ध भारत का पहला अंक 4 फरवरी 1956 को प्रकाशित हुआ, प्रबुद्ध भारत। तो ये लास्ट पेपर था बी आर अंबेडकर का जो इन्होंने शुरू किया था। इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना की है बी आर अंबेडकर ने 1936 में। All India schedule caste federation की स्थापना की है 1942 के अंदर। रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया ये लास्ट पार्टी है जिसकी स्थापना बी आर अंबेडकर ने की थी। हालांकि ऑफिशियल रूप में ये अंबेडकर की मृत्यु के बाद अस्तित्व में आई 3 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को, ठीक है। तो लास्ट जो इनकी आ, आप बोल सकते हैं पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी है, वो है रिपब्लिकन पार्टी, जो इनकी मृत्यु के बाद स्थापित की गई थी। भारत ने 6 दिसंबर 1971 में बांग्लादेश राज्य को मान्यता प्राप्त प्रदान की। 6 दिसंबर 1971, ये डेट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 6 दिसंबर 1971। उसके बाद आप देखते हैं आ, भारत और बांग्लादेश के बाद, बाद 20 ईयर की ट्रीटी हुई थी 1972 में। यहाँ पे हालांकि पहले भी आपको शायद मैं बता चुका हूँ, जो डिवीजन हुआ था 1990 तक पूरे विश्व का, जिसे ओल्ड विश्व व्यवस्था या फिर ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर कहा जाता है। इसमें क्या है, ये विश्व को तीन भागों में डिवाइड किया गया था, first world, second world and third world. First world के अंदर आती थी डेमोक्रेटिक कंट्रीज, सेकंड वर्ल्ड के अंदर आती थी कम्युनिस्ट कंट्रीज और थर्ड वर्ल्ड के अंदर आती थी नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट से रिलेटेड कंट्रीज। तो सेकंड वर्ल्ड अभी ख़त्म हो चुका है, सेकंड वर्ल्ड का नाम नहीं लिया जाता है क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में ये आ, जो वर्ल्ड है, सेकंड वर्ल्ड है, ढह चुका है, ठीक है। तो अभी फर्स्ट एंड थर्ड वर्ल्ड का ही नाम लिया जाता है और थर्ड वर्ल्ड को कहा जाता है ग्लोबल साउथ। ग्लोबल साउथ इसे कहा जाता है आज के टाइम पे। प्रिज्मेटिक मॉडल ऑफ सोसाइटी ये एफ डब्ल्यू रिक्स ने दिया है प्रशासन के अंदर, लोक प्रशासन के अंदर। सूरत अधिवेशन 1907 ये पहला अधिवेशन था जहां पे कांग्रेस में फूट डली है, ठीक है, कांग्रेस का इसमें विभाजन हुआ है और सन 1915 में वापस गठबंधन हो गया था।
मुस्लिम लीग, आई थिंक, हाँ, मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच 1915 में वापस गठबंधन हुआ था। लखनऊ समझौता 1916 में हुआ है। लखनऊ समझौता जो 1916 में हुआ था, इसमें मुस्लिम लीग ने कांग्रेस के साथ वापस से मिलने का प्रस्ताव रखा था। सत्याग्रह का सूत्रपात सर्वप्रथम महात्मा गांधी ने अठारह सौ चौरानवे में दक्षिण अफ्रीका में किया। भारत में जो पहला सत्याग्रह हुआ है वो जाना जाता है चंपारण सत्याग्रह के नाम से। Government and politics in India ये बुक लिखी है मॉरिस जोन्स ने। पामर ने बुक लिखी है Indian political system. The modernity of tradition, political development in India, political development in India ये बुक लिखी है एल लॉयड रुडोल्फ और सुसैन हॉयबर रुडोल्फ ने। तो कई बार ये डायरेक्टली पूछा आ, आता है, रुडोल्फ एंड रुडोल्फ ने ये बुक लिखी है, रुडोल्फ एंड रुडोल्फ। हालांकि दो आदमी हैं, दोनों के एंड में रुडोल्फ लग रहा है, इसलिए रुडोल्फ एंड रुडोल्फ कहा जाता है the modernity of tradition book. यहाँ पे कुछ बेसिक से आपके सामने फैक्ट्स है, लाइक टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी कहा जाता है study of various species, study of various species, जो डिफरेंट प्रकार की प्रजातियों की स्टडी की जाती है उसे कहा जाता है टैक्सोनॉमी। कॉन्सेप्ट ऑफ रोटी बेटी, रोटी बेटी का सिद्धांत किसने दिया? अब रोटी बेटी का सिद्धांत कई लोग बी आर अंबेडकर के साथ इसको एसोसिएट करते हैं, लेकिन इसका जो आ, कास्ट के आ, खात्मे के लिए, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट के लिए जो ये सिद्धांत दिया था, ये दिया था राम मनोहर लोहिया ने। राम मनोहर लोहिया कहते हैं अगर कास्ट को ख़त्म करना है, कास्ट सिस्टम को ख़त्म करना है, उसके बीच की रूढ़ियों को ख़त्म करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा? एक तो आपको दलितों के बीच में बैठ के रोटी खानी पड़ेगी, हायर कास्ट को, लोअर कास्ट को हायर कास्ट के बीच बैठ के रोटी खानी पड़ेगी, रोटी शेयर करनी पड़ेगी, और दूसरी बेटी शेयर करनी पड़ेगी, मतलब दलितों का हायर कास्ट में मैरिज और हायर कास्ट की दलितों में मैरिज। इसके द्वारा क्या है, जाति व्यवस्था की जो बुराइयां हैं उसे ख़त्म किया जा सकता है। Ram Manohar Lohia's theory of Chaukhamba state. Ram Manohar Lohia ने चौखंबा राज्य की बात की है, जिसमें चौखंबा मतलब चार खंबे होंगे, बेस में रहेगा आपका विलेज, ठीक है, विलेज सबसे छोटी इकाई होगी, विलेज से आपका बनेगा डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट से आपका बनेगा प्रोविंस, प्रोविंस और प्रोविंस से आपका बनेगा स्टेट। तो बेस में रहेगा आपका विलेज, सबसे छोटी इकाई है, ठीक है। व्हील ऑफ हिस्ट्री बुक लिखी है राम मनोहर लोहिया ने, ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है। व्हील ऑफ हिस्ट्री किसकी किताब है? विशिष्ट वर्ग का संगठनात्मक दृष्टिकोण दिया है विल्फ्रेड पेरेटो ने। विशिष्ट वर्ग का यानी organisational approach of elite. Organisational approach का मतलब क्या है? जितने भी एलीट उभर कर आते हैं, जितने भी एलीट बनते हैं सोसाइटी के अंदर, वो ऑर्गेनाइजेशन से ही बनते हैं। ऑर्गेनाइजेशन आप मान लीजिए ये एक जनता दल है, ये एक जनता दल है, ठीक है। जनता दल जो बना था, जनता दल से क्या हुआ, जनता दल एक ऑर्गेनाइजेशन के रूप में बना और उसमें आ, आप देखते हो किस तरीके से आ, आगे और वो जनता पार्टी में कन्वर्ट होता है और उससे किस प्रकार से एलीट उभर कर आते हैं जनता पार्टी में। आप देखते हैं आ, आ, हमारे पीएम नरेंद्र मोदी किस तरीके से प्रधानमंत्री बनते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो इस तरीके से ये विल्फ्रेड पेरेटो जुड़े हैं, इन्होंने कहा है कि ऑर्गेनाइजेशन से ही एलिटों की उत्पत्ति होती है। विशिष्ट वर्ग का अर्थशास्त्रीय दृष्टिकोण दिया है बर्नहेम ने, मैनेजरियल एलिट का सिद्धांत, ठीक है। तो इकोनॉमिक पर, पर्सपेक्टिव से एलिट्स को देखा है कि एलिट्स बनते कैसे हैं। एलिट्स बनते हैं इकोनॉमिक फैक्टर्स की वजह से, ये मानना है बर्नहेम का। और इन्होंने प्रिंसिपल ऑफ मैनेजरियल एलिट दिया है, प्रबंधकीय एलिट का सिद्धांत दिया है बर्नहम ने। उसके बाद है विशिष्ट वर्ग का संस्थानात्मक दृष्टिकोण यानी इंस्टीट्यूशनल अप्रोच। इंस्टीट्यूशन कई प्रकार के राज्य में होते हैं, धर्म भी एक इंस्टीट्यूशन है, पॉलिटिकल पार्टी भी आप एक इंस्टीट्यूशन मान के चल सकते हो, सोशल इंस्टीट्यूशन होते हैं, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन होते हैं, इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस होते हैं। तो सी डब्ल्यू मिल का मानना है कि एलिटो जो एलिट क्लास है, एलिट क्लास की उत्पत्ति इंस्टीट्यूशंस के कारण होती है। लाइक धर्म के आधार पर कुछ एलिट बनते हैं, तो जो धर्म के बड़े-बड़े पुजारी होते हैं वो भी एलिट की कैटेगरी में आते हैं। तो थ्योरी ऑफ पावर एलिट दी है सी डब्ल्यू मिल ने, और इस थ्योरी के अंदर इन्होंने इंस्टीट्यूशनल अप्रोच का यूज किया है। First time definition of prisoners of war, ये हैग कॉन्फ्रेंस, जो हैग में कॉन्फ्रेंस हुई थी प्रिजनर ऑफ वॉर से रिलेटेड, वहाँ पे पहली बार डेफिनेशन दी गई प्रिजनर ऑफ वॉर की। प्रिजनर ऑफ वॉर क्या होता है? प्रिजनर ऑफ वॉर से मतलब होता है जो वॉर के अंदर जैसे युद्ध होता है, युद्ध के अंदर कुछ क्या है, सैनिकों को पकड़ा जाता है और उनको बंदी बना लिया जाता है। उनके रिगार्डिंग क्या क्या फैसिलिटी उनको दी जाएगी, किस प्रकार से उनको छोड़ा जाएगा, वो सारी डेफिनेशन हैग कॉन्फ्रेंस 1907 में दी गई थी। अभी आप देखते हैं उड़ी में जो हमला हुआ था, आ, आपका कश्मीर के अंदर जो पुलवामा हमला हुआ था, पुलवामा पुलवामा हमले के बाद जो जवाबी कार्रवाई इंडिया ने की थी, उसमें हमारा एक मिलिट्री का आ, जो भाई है उसको गिरफ्तार कर दिया था पाकिस्तान ने और पाकिस्तान ने उसको छोड़ दिया था। हालांकि प्रधानमंत्री मोदी और भारतीय जो आप देखते हैं मीडिया ने उसको किस प्रकार से डिफाइन किया, उन्होंने कहा कि ये डर गए हैं मोदी से, लेकिन एक्चुअल जो उसके पीछे फैक्टर था, एक्चुअल उसके पीछे फैक्टर था हेग कॉन्फ्रेंस 1907। उसके अनुसार क्लियरली मेंशन किया गया है कि आप ज़्यादती नहीं कर सकते हैं, जो हमारे प्रिजनर ऑफ वॉर है उसको आपको देश को वापस लौटाना होगा। ओजोन गैस ट्रोपोस्फेयर में पाई जाती है तथा स्ट्रेटोस्फेयर में पाई जाती है। तो ओजोन गैस जिसे ओ थ्री कहा जाता है, ओजोन गैस का जो काम रहता है ये हमें सूर्य की जो विकिरणी विकिरणें होती है या फिर आप बोल सकते हैं अल्ट्रावायलेट रेज होती है, उससे ये हमारे स्किन को बचाती है, शरीर को बचाती है और ये कैंसर होने वाली किरणों से हमें बचाती है। तो यहाँ पे तीन चार क्वेश्चन ऐसे थे जो कि PAPER 1 से रिलेटेड थे, जो अक्सर PAPER 1 में पूछे जाते थे, तो वो भी मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। फॉग, आपने फॉग देखी होगी, सर्दियों में फॉग उत्पन्न होती है। फॉग के अंदर क्या है, डस्ट पार्टिकल्स ज़्यादा होते हैं तथा इसमें विजिबिलिटी कम होती है। इसके अतिरिक्त स्मॉग, स्मॉग में क्या होता है, गैस मॉलिक्यूल ज़्यादा होते हैं और इसमें डस्ट पार्टिकल कम होते हैं। तो आपने देखा होगा जैसे हिमाचल में रहने वाले लोग हैं तो यहाँ पे क्या है, ज़्यादातर स्मॉग देखने को मिलती है। स्मॉग, स्मॉग क्या होता है, इसमें गैस मॉलिक्यूल्स ज़्यादा होते हैं, ये पॉल्यूशन के कारण नहीं होती है, पृथ्वी के में जो टेम्परेचर में परिवर्तन होता है उसके कारण ये देखने को मिलती है। The road to power, the road to power 1909 में लिखी है कार्ल कौट्स्की ने। The proletarian revolution and the renegade Kautsky 1918 में ये बुक लिखी है लेनिन ने।
चीन ने 1964 में अपना पहला परमाणु विस्फोट किया। तो फर्स्ट ट्रायल जो चाइना ने किया है as a atomic power, atomic power बनने के लिए 1964 में किया है। तो ये तीसरा देश बना था यूएसए और यूएसएसआर के बाद जिसने परमाणु शक्ति खुद को घोषित किया था। एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी की स्थापना 1966, अ, अ, दिसंबर 19 को की गई है, 1966 दिसंबर 19 को की गई है और इसका हेडक्वार्टर है मनीला, फिलीपींस के अंदर। एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक। अब एडीबी को आपने एनडीबी के साथ कंफ्यूज नहीं करना है। एडीबी है एशियन डेवलपमेंट बैंक और एनडीबी है न्यू डेवलपमेंट बैंक। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक जुड़ा है एशिया, एशियाई देशों के साथ, एनडीबी जुड़ा है ब्रिक्स देशों के साथ, ब्रिक्स देशों के साथ। डीवाईएफआई की स्थापना 3 नवंबर 1980 को की गई है। डीवाईएफआई, एफआई, सॉरी, डीवाईएफआई। इससे पहले इसी प्रकार के संगठन की स्थापना 1927 या 28 के बीच भगत सिंह ने की थी और भगत सिंह के आदर्शों पर ही इस संगठन की स्थापना की गई है 3 नवंबर 1980 को। और ये लेफ्टिस्ट आंदोलन जो होते हैं उससे रिलेटेड युवाओं का एक संगठन है। राजनीति मानव समुदाय द्वारा अपनी समस्या से निपटने की प्रक्रिया है। हाँ, हिंदुस्तान नौजवान सभा, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान नौजवान सभा, इसकी स्थापना की थी भगत सिंह ने, ठीक है। राजनीति मानव समुदाय द्वारा अपनी समस्या से निपटने की प्रक्रिया है, ये कोटेशन है एच डी लासवेल की। याना, यानी कि राजनीति क्या है? राजनीति है मानव समुदाय की अपनी समस्याओं से निपटने की एक प्रक्रिया। तुलनात्मक राजनीति के अंदर योगदान दिया है हैरोल्ड जे लास्की ने। The United Nation Conference on Trade and Development, जिसे अंकटेड कहा जाता है, इसकी स्थापना हुई है 1964 में। और अंकटेड से रिलेटेड कई बार डेफिनेशन इसकी पूछी जाती है, कई बार पूछा जाता है कि इसकी स्थापना क्या कब हुई है, कई बार पूछा जाता है अंकटेड का कार्य क्या है। तो अंकटेड का जो कार्य है वो डेवलपमेंट से रिलेटेड है, ट्रेड से रिलेटेड डेवलपमेंट से ये काम करता है, यानी व्यापार से रिलेटेड जो आ, काम किए जाते हैं या सुधार किए जाते हैं उससे रिलेटेड ये काम करता है और यूनाइटेड नेशन के तहत ये कॉन्फ्रेंस हुई है।
Theory of involution, theory of involution पिछले कल हमने देखा अंबेडकर, अ, अरविंदो घोष के बारे में। अरविंदो घोष ने थ्योरी ऑफ इन्वोल्यूशन स्थापित की है। थ्योरी ऑफ इन्वोल्यूशन से अभिप्राय है कि ज्ञान की उस शाखा से, इन्वोल्यूशन से अभिप्राय ज्ञान की उस शाखा से है जिसके द्वारा आत्मा के रहस्य को समझा जाता है। तो इन्वोल्यूशन से मतलब क्या है? आत्मज्ञान से है, आत्मा के रहस्य से है। Liberty in modern state book लिखी है हेरोल्ड जे लास्की ने। मॉडर्न पॉलिटिकल एनालिसिस बुक लिखी है रॉबर्ट ए डहल ने। दोनों बुक्स इंपॉर्टेंट आपके लिए हैं, अक्सर एग्जाम्स में पूछी जाती है। John Honey report on higher education for civil service, ये यूएस यूनिवर्सिटी ने उन्नीस सौ सतासठ को प्रकाशित की। इसे हनी रिपोर्ट के रूप में मेनली जाना जाता है, हनी रिपोर्ट। तो ये हायर एजुकेशन जो जरूरी, क्यों हायर एजुकेशन जरूरी है सिविल सर्विस के लिए, उसकी बात की गई है। 1967 में ये प्रकाशित हुई है। उसके बाद आप देखते हो एक फिलाडेल्फिया कॉन्फ्रेंस है जो कि 1968 में हुई थी, उसको कंफ्यूज करते हैं लोग फिलाडेल्फिया कांग्रेस के साथ। तो फिलाडेल्फिया कांग्रेस अलग है, फिलाडेल्फिया, आ, आ, कॉन्फ्रेंस अलग है। तो फिलाडेल्फिया कांग्रेस ये फर्स्ट कॉन्टिनेंटल कांग्रेस थी जो कि 1774 के अंदर हुई है, Philadelphia Congress. The Indian Ocean Rim Association is an intergovernmental organization which was established on 7 March 1997. तो आईओ इसको कहा जाता है, IO Rim, Indian Ocean Rim. इसकी स्थापना कब हुई है? 7 मार्च उन्नीस सौ सतानवे को, जो कि एक अंतर सरकारी संगठन है। The Camp David Accord, Camp David Accord कई बार ये पूछा जाता है। कैंप डेविड अकॉर्ड हुआ था वियतनाम क्राइसिस के दौरान और ये साइन हुआ था, ये एक पॉलिटिकल एग्रीमेंट है जो कि साइन हुआ था इजिप्टियन प्रेसिडेंट अनवर सदात और Israel prime minister Menachem Begin, uh, Begin के बीच। कब हुआ है? 17 सितंबर 1978 में। माइलाई जनसंहार, माइलाई जनसंहार, आ, आ, कैंप डेविड के बारे में आपने एक बार अच्छे से पढ़ लेना है। I think ये वियतनाम, आ, क्राइसिस के दौरान नहीं हुआ है, फिर भी एक बार आपने इसको कंफर्म कर लेना है। बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको इसको क्लियर कर दूंगा क्योंकि आगे इसके बारे में काफ़ी, आ, मैंने लिखा है।
माइलाई जनसंहार, हाँ ये बिल्कुल जो माइलाई जनसंहार है ये वियतनाम क्राइसिस से रिलेटेड है। दक्षिण वियतनाम के तट पर 16 मार्च 1968 की सुबह अमेरिकी सेना के हेलीकॉप्टरों के जरिए सेना की एक कंपनी उतारी गई। सेना को वियतकोंग विद्रोहियों का सफाया करने का आदेश मिला था। वियतकोंग, वियतकोंग कौन है? वियतकोंग वो सिपाही है जो कि नॉर्थ वियतनाम से जुड़े हुए थे, नॉर्थ वियतनाम से जुड़े हुए थे। वियतकोंग थे कम्युनिस्ट, ठीक है। और ये जो अमेरिकी सेना के हेलीकॉप्टर है, अब अमेरिकी आपको पता है पूंजीवादी एक देश था, और इसने क्या किया, वियतकोंग्स को साउथ जो वियतनाम था वहां से हटाने के लिए ये सेना की टुकड़ियां भेजी थी, जो कि माई लाई गांव के पास पहुंची। गांव वाले रोजमर्रा के काम में व्यस्त थे। इसके बाद बिना किसी चेतावनी के अमेरिका की सेना ने कार्रवाई शुरू की। महिलाओं, बुजुर्गों और बच्चों की इसमें बर्बर हत्या की गई और उन्हें क्या है, खाई में फेंका गया मारकर। अमेरिकी सेना ने आम नागरिकों की बर्बर हत्याओं की खबर छुपाई और खुद को विजेते, विजेता की तरह पेश किया कि हमने वियतकोंग को वापस हटा दिया है। हालांकि कुछ टाइम बाद ये रिपोर्ट्स में छपा कि इस तरीके से बर्बर हत्याएं की है, जिसकी आलोचना पूरे विश्व के अंदर की थी। तो ये था माइलाई जनसंहार। वियतनाम वॉर क्या था, वियतनाम क्राइसिस क्या था, इसको आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे। इराक अटैक ऑन कुवैत 2 अगस्त 1990, कुवैत हमला, इसे खाड़ी युद्ध भी कहा जाता है। खाड़ी युद्ध, पहला खाड़ी युद्ध इसे कहा जाता है। इसमें क्या किया था, इराक ने हमला कर दिया था कुवैत के ऊपर 2 अगस्त 1990 को। और इराक पर जो, इराक का जो कुवैत पर हमला था, मेनली ये तेल भंडारों से प्रेरित था। और दूसरा कारण इसके पीछे ये था कि जब ईरान इराक वॉर हुआ था, इससे पहले आपने इराक, ईरान और इराक वॉर के बारे में सुना होगा। ईरान इराक वॉर, ईरान और इराक वॉर, ईरान और इराक वॉर में क्या हुआ था, इन दोनों के बीच 1978 के बाद तनातनी शुरू हो गई थी, ठीक है। और इसमें क्या हुआ था, कुवैत ने क्या किया था, इराक की इसमें हेल्प की थी। इराक की जब इसमें हेल्प की थी, फाइनेंशियली काफ़ी हेल्प की थी, तो इराक ने क्या किया था, उन्नी, सॉरी, कुवैत क्या कर रहा था 1990 के आसपास, कुवैत अपना जो मदद की थी, अपने जो पैसों से इन्होंने मदद की थी, उस पैसे को इराक से वापस मांग रहा था। साथ ही साथ कुवैत क्या कर रहा था, कुवैत साइड ड्रिलिंग भी कर रहा था। ठीक है, साइड ड्रिलिंग का मतलब होता है समुद्र के अंदर क्या है, जो तेल भंडार इराक के क्षेत्र में आते हैं, इराक के क्षेत्र में कुवैत उसमें से तेल निकाल रहा था। तो ये दो कारण रहे थे इस हमले के। In pursuit of Lakshmi, the political economy of Indian state, पहले भी ये रिपीट हो चुका है क्वेश्चन, तो ये रुडोल्फ और रुडोल्फ की बुक है। हेडले वुल, हेडले वुल जुड़े हैं सिस्टम ऑफ डेवलपमेंट के साथ। ये डायरेक्टली मैच करने के लिए क्वेश्चन पूछा गया था CBSE NET के अंदर। हेडले वुल, हेडले वुल किसके साथ जुड़े हैं? विकास की प्रणाली के साथ, सिस्टम ऑफ डेवलपमेंट के साथ। इजराइल में लिकुद पार्टी व कदीमा पार्टी मुख्य दल है। अब क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, Likud party and Kadima party किस देश की प्रमुख पार्टीज है? तो यह है इजराइल की। ज्ञान आयोग, नॉलेज कमीशन इसे बोला जाता है। ज्ञान आयोग, राष्ट्रीय ज्ञान आयोग की स्थापना 13 जून 2005 को की गई है। तो ज्ञान आयोग की स्थापना 13 जून 2005 को की गई है और इसका जो लक्ष्य था, ज्ञान को सुलभ बनाना, ज्ञान की व्यवस्थाओं की रचना और उनका संरक्षण, ज्ञान तथा बेहतर ज्ञान सेवाओं का फैलाव इस आयोग की मुख्य जो चिंता के विषय थे। बेसिकली ये नॉलेज से रिलेटेड था, इंफॉर्मेशन को कैसे स्प्रेड किया जाए और कैसे ज्ञान को सुलभ बनाया जाए। सरकारिया आयोग का गठन भारत सरकार ने जून उन्नीस सौ तिरासी में किया। सरकारिया आयोग, सरकारिया आयोग इसे क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके अध्यक्ष सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति रणजीत सिंह सरकारिया थे। और सरकारिया आयोग का जो गठन किया गया था वो सेंटर स्टेट रिलेशन के लिए किया गया था। सेंटर स्टेट रिलेशन बेसिकली जो balance of power between centre and state, उससे ये रिलेटेड था। American foreign policy three essence, Henry Kissinger ने यह बुक लिखी है और हेनरी किसिंजर एक महान राजनीतिज्ञ और फॉरेन डिप्लोमेट है अमेरिका के, फॉरेन डिप्लोमेट। दो प्रकार के न्यायालय की व्यवस्था की गई है फ्रांस के अंदर और ये क्वेश्चन भी कई बार हर पेपर में मैंने देखा है, रिपीट हुआ है। Two arrangement of two types of court, दो प्रकार के न्यायालय, एक आपका जो एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड न्यायालय है, एक आपका कॉमन पीपल से रिलेटेड न्यायालय है। इस प्रकार की बात की गई है फ्रांस के अंदर।
वाइकोम सत्याग्रह। वाइकोम सत्याग्रह 1924-1925 के बीच हुआ है और ये एक प्रकार का गांधीवादी आंदोलन था। इस आंदोलन का नेतृत्व टी के माधवन, के केपलन तथा के पी केशव मेनन ने किया था। यह आंदोलन त्रावणकोर के एक मंदिर के पास वाली सड़क के उपयोग से संबंधित था। आपने देखा होगा जो हमारा भारत है उसमें दलितों के साथ किस प्रकार से भेदभाव किया जाता था। दलितों की छाया तक उस मंदिर के बाहर नहीं मानी जाती थी, दलितों का प्रवेश वहां पे वर्जित था। इवन जूते चप्पल उतार के लोगों को सड़कों पे चलना पड़ता था। तो ये वाइकोम सत्याग्रह हुआ है दलितों को, या बोल सकते हैं आप जो लोअर कास्ट के लोग हैं उनका सड़क के उपयोग से रिलेटेड वाइकोम सत्याग्रह 1924-25। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks, thanks for watching.